स्पेन के नाविक कोलंबस बहुत ही साहसी थे। उन्होंने अपने नौका के माध्यम से ही अमेरिका महाद्वीप को खोज निकाला। सभी जगह उनकी कीर्ति फैल चुकी थी। उनका ही गुणगान चारों तरफ फैल रहा था। अमेरिका की खोज से लौटने के दौरान बहुत से समारोह किए गए। एक दिन इस खुशी को बढ़ाने के उद्देश्य से एक प्रीति भोज का आयोजन किया गया। उस प्रीति भोज में बहुत से व्यक्ति आए हुए थे। उनमें से एक व्यक्ति ने किसी दूसरे व्यक्ति से कहा, अमेरिका की खोज करना कौन सी बड़ी बात है? बस अटलांटिक पार किया कि आ गया अमेरिका। इतने छोटे से और सरल कार्य के लिए इतने बड़े सम्मान की भला क्या जरूरत है? उनकी यह बात कोलंबस ने सुन ली। भोज समाप्त होने के कुछ देर बाद ही कोलंबस ने सभी लोगों को बुलाया। उनके हाथ में एक उबला अंडा था। उन्होंने अंडे को मेज पर रखते हुए कहा, कृपया आप सभी उपस्थित सज्जनों में से कोई इसे सीधा खड़ा करने की कृपा करे। जो लोग कोलंबस के बारे में यह कौन सी बड्ढी बात है वाली धारणा रख रहे थे, उन्होंने बहुत अक्ल दौड़ाई, बहुत कोशिश की, पर वैसा न हो सका जैसा कि करने के लिए कहा गया था। बाकी उपस्थित लोगों ने भी बहुत प्रयास किया, पर सभी विफल रहे। कोलंबस ने अंडे का एक सिरा उंगली से तोड़कर समतल किया और वे उसे मेज में खड़ा कर दिखाने में सफल रहे। वहां उपस्थित कई व्यक्ति जोर जोर से चिल्लाकर कह रहे थे, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो हम भी कर सकते थे। कोलंबस ने नम्रतापूर्वक कहा, मित्रों, आप सब कर सकते थे, पर आप में से किसी ने नहीं किया। सूझबूझ के अभाव में सरल से सरल दिखने वाला कार्य भी असंभव शब्द के आगोश में आ जाता है। कुछ करने का महत्व सिर्फ अपने मेहनत और श्रम पर ही निर्भर नहीं करता। इसमें जब तक सूझबूझ शामिल न हो, तब तक आपके मुंह में सिर्फ इसमें कौन सी बड़ी बात है वाला यह वाक्य आता ही रहेगा। आप सब भी अमेरिका की खोज कर सकते थे, पर मैंने सूझबूझ के सहारे उसे खोज ही निकाला। वह रास्ता तो सबके लिए पहले से ही खुला हुआ था। दोस्तों, हम सब भी अधिकतर बार अपने जुबान से इसमें कौन सी बड़ी बात है वाला वाक्य इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि यह सिर्फ अपने आप से किया गया बहाना है। यदि आपके अंदर क्षमता है तो आपको कभी भी इस वाक्य का उपयोग करना नहीं पड़ेगा, लेकिन यदि आप प्रयत्न ही नहीं करेंगे, अपने दिमाग का इस्तेमाल ही नहीं करेंगे, सूझबूझ से काम नहीं लेंगे, तो आपके जिंदगी के शब्दकोश में बार बार इसमें कौन सी बड़ी बात है वाला यह वाक्य आता ही रहेगा। इसमें कौन सी बड़ी बात है वाला यह छोटा सा वाक्य सीधे आपके घमंड के बारे दर्शाता है। यदि आप इस प्रकार के वाक्यों का उपयोग करते हैं तो यह सिर्फ अहंकार है। सफलता के बारे में सोचने वाले व्यक्ति दूसरों का हौसला बढ़ाते हैं, उन्हें इस प्रकार के वाक्य के साथ गलत नहीं ठहराते। इसलिए दूसरों की काबिलियत को देखकर उनसे ज्यादा से ज्यादा सीखने का प्रयास करें और दिल खोलकर उनके गुणों की प्रशंसा करें। ऐसे शब्दों से हमेशा बचिए जो आपकी ईगो को बढ़ाने में अपना योगदान देते हैं।